तो गाइज हमेशा की तरह इस मैच की भी शुरुआत होती है लूटने से, और इस बार हम लोग आए हैं सेवरनी, बिकॉज बहुत सारे लोग कमेंट में बोल रहे थे कि भाई आपको सेवरनी उतरना है और जितने भी स्क्वाड आएगी उनको वाइप आउट करना है। तो गाइज आप लोगों की कमेंट पढ़कर मैं यहाँ पर आया हूँ। अगर आपके पास मेरे लिए कोई और चैलेंज है तो कमेंट ज़रूर करना, और याद रखो गाइज हज़ार से ज़्यादा कमेंट आते तो यार किसी एक का ही चैलेंज कंप्लीट होगा हर वीडियो में, तो इतना प्लीज़ अंडरस्टैंड करना। अब सामने की तरफ बंदे, चलो देखो उनको कैसे निपटाता हूँ। अब गाइज यहाँ पर पहला बंदा तो नॉक नहीं होता है और दो तीन बंदों का साथ में फुटस्टेप आने लगता है, तो इसके लिए मैं अपना प्लान यूज़ करता हूँ जिसको हम लोग कहते हैं भागो और पीछे उनको भगाओ, फिर एक एक करके सबको निपटाओ। तो ये सस्ता प्लान है बट बहुत ज़्यादा काम का है। भागने का हमेशा याद रखो, दो तीन बंदे आपके मुंह पे चढ़ गए तो आप कुछ नहीं कर सकते, तो इसके लिए भागो, उनको एक एक करके बुलाओ और फिर निपटाओ। तो यार यहाँ पर आ जाता हूँ भाग कर और देखो क्या होता है। तो गाइज यार ये प्लान तो सच में काम करता है। चलो इसका कुछ नाम रख देते हैं, जैसे कि भाग बेटा भाग, एनिमी को पीछे लेकर भाग। <laughs> आपके पास भी अगर कोई फनी साइज के लिए नाम है तो यार कमेंट ज़रूर कर देना। ये प्लान तो मतलब बहुत ही काम का है। खैर आगे की तरफ जाता हूँ तो सामने की तरफ एक पूरी स्क्वाड रहती है जो कि मेरा वेट करते रहती है, टीपीपी लेते रहते हैं। उन्होंने मेरे को स्पॉट कर लिया था। अब मैं यार यहाँ पर आता हूँ तो यार मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं था, रोड में क्रॉस कर नहीं सकता था डायरेक्टली, ठीक है, बिकॉज तीन चार लोग हैं सामने, निपटा देते मेरे को। तो यार इसके लिए मैं वापस वही प्लान यूज़ करता हूँ जिसको हम लोग कहते हैं भाग बेटा भाग, एनिमी को पीछे लेकर भाग।
A few moments later.
अब गाइज मेरे सामने फिर से वही सिचुएशन थी कि पूरी स्क्वाड ने मेरे को स्पॉट करके रखा है, पूरा एम उनका मेरे ऊपर ही है, नीचे और बंदे थे तो यार मैं रिस्क लेना नहीं चाहता था। यहाँ पर देखो क्लच हो सकता था, ऐसा नहीं कि नहीं होता, बट रिस्की काम था, तो यार मैं रिस्क लेना नहीं चाहता था। इसके लिए मैं वापस यहाँ से निकलता हूँ और उनको पीछे पीछे अपने भगाता हूँ और देखो उनको एक एक करके कैसे निपटाऊंगा।
अब यार इस स्क्वाड का एक बंदा तो निपट गया था, तीन बंदे बचे थे। तो यार मैं घर में जाता हूँ और घर में जाकर उन तीनों बंदों का वेट करने लगता हूँ कि जैसे ही वो लोग आएंगे उनको निपटाऊंगा। गाइज यहाँ पर बस मैं ही अपना दिमाग नहीं चला रहा था, वो बंदे भी अपना दिमाग चला रहे थे, बॉट फायर दे रहे थे। उनको लगा कि मतलब मैं बेवकूफ़ बन के आ जाऊंगा, बट मैं <laughs> ठीक उनके सामने था, उनको नहीं पता था। और अभी देखो क्या होता है। तो गाइज़ यहाँ पर ये ट्रिक काम कर जाती है और आपको हमेशा रोटेशन मारते रहना चाहिए, ठीक है। बंदों को आपकी अगर पोजीशन पता रहेगी तो सारे झुंड में आएंगे और आपको पता ही है कि जब एक सारे बंदे एक साथ आएंगे तो क्लच करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो यार इसके लिए मैं ये ट्रिक अपनाता हूँ और ये काफ़ी अच्छी ट्रिक है। तो गाइज यार ये चीज़ देखा आपने, मतलब grenade मेरे से गलत हुआ बट इस बंदे ने गलत टाइम पे वहां से जंप कर लिया, जिसकी वजह से मेरा grenade सही हो गया और ये बंदा हवा में ही फूट गया। तो यार ये काफ़ी अच्छा लगा मेरे को। खैर सामने वाली बिल्डिंग में भी बंदे थे जिनकी फाइट चल रही थी, तो यार चलो फटाक से चलते हैं और उनको भी निपटा देते हैं। और हाँ गाइज एक और बात, अगर आप लोग यहाँ तक वीडियो देख रहे हो तो जाहिर सी बात है यार आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना भूलना मत।
तो यार ये दोनों के दोनों बंदे मेरे दो grenade से फूट जाते हैं। और बहुत सारे लोग जो बोलते थे कि यार भाई grenade से आपको एक स्क्वाड को वाइप करना है, तो यार लो ये स्क्वाड वाइप हो गई grenade से। खैर ये grenade आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। अब यहाँ से निकलता हूँ और आगे जाता हूँ तो देखो क्या होता है। अब गाइज यहाँ पर इस बंदे को मैं नॉक तो कर देता हूँ, लेकिन जब फिनिश करने जाता हूँ तो वो बंदा कवर में चला जाता है। अब सामने की ओर दूर में मेरे को एक बंदा दिखाई देता है, जो कि जाहिर सी बात है इसकी स्क्वाड का नहीं था, बिकॉज वो कहीं और फायरिंग कर रहा था। अब मेरे पास grenade भरपूर है और यहाँ पर भी मैं grenade से इस स्क्वाड को वाइप करने का ट्राई करूँगा, देखो क्या होता है। तो यहाँ पर तीन बंदे grenade से और चौथा बंदा एम फोर से, यानी कि पूरी की पूरी स्क्वाड निपट जाती है। अब ये बंदे जिनसे फाइट ले रहे थे, जो बंदे सामने की तरफ से कार 98 चला रहे थे, चलो उनको देखते हैं और उनको भी निपटाते हैं।
अब गाइज यहाँ पर दो बंदे मैंने नॉक कर दिए थे, तीसरा बंदा वहाँ दूर से कार 98 चला रहा था और चौथे बंदे की मेरे को तलाश थी बट वो यहाँ पर दिखाई नहीं देता। मैं टीपीपी लेकर स्पॉट करने की कोशिश करता हूँ बट बिल्कुल भी दिखाई नहीं देता। खैर एक बंदा जिसको मैंने फिनिश करा था उसको पूरा फिनिश कर देता हूँ और जो बंदा नॉक मैंने करा था उसको भी फिनिश करने के लिए आगे बढ़ता हूँ और देखो क्या होता है। अब गाइज यहाँ पर पोजीशन का खेल समझो, उस बंदे के पास कवर के नाम पर पूरी रिज थी और मेरे पास बस एक पत्थर था और एक डासिया थी, और यहाँ पर अगर grenade आता तो मेरा खेल खत्म हो जाता। इसके लिए मैं तुरंत पोजीशन चेंज करता हूँ और यहाँ पर जाता हूँ और यहाँ पर जाने के बाद देखो क्या होता है। तो यार इसी के साथ ये बंदा भी निपट जाता है। अब बस एक ही बंदा अलाइव था, ज़्यादा बंदे अलाइव रहते तो यार ज़्यादा किल आपको देखने को मिलता है। इतना बड़ा मैप और बस एक ही बंदा अलाइव था। अम, खैर क्या ही करें। अब यार उस आखिरी बंदे की तलाश में मैं आगे जाता हूँ, उस बंदे को बहुत ढूंढता हूँ बट मिलता नहीं, बट जब मिलेगा तो देखो क्या होगा। तो यार एक टाइम को तो मैं डर गया था कि मेरा क्या होगा, बट ये बंदा बहुत ही बड़ा नूब था। और इसी के साथ ये था आज का चिकन डिनर। आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। बाकी आपने जो वीडियो यहाँ तक देखी उसके लिए thank you, thank you so much.